राजा महराजा की तरह शाही ठाट बार पसंद करने वाले लोगों को राजस्थान बेहद ही आकरशित करता है। दुनिया भर के नामी लोग यहां करोडों खर्चा करके अपनी शादी करते हैं। इस कड़ी में अब बॉलीवूड की आक्ट्रिस प्रियंक का चोपडा का नाम भी शामल होने जा रहा है। देशी गौर प्रियंक का अपने होने वाले विदेशी पती निक जोनस के साथ, राजस्थान के उमेद भवन में साथ पेडरे लेने वाली हैं। राजस्थान ने बॉलिवुड से लेकर हॉलिवुड के लोगों का दिल जीता है। यहाँ पर कई शांदार भव्य शादियों का आगाज हुआ है। चल यह आपको बताते हैं उन सितारों के बारे में जिन्नोंने अपने जिन्दगी के सबसे खुबसूरत पलों को कैद करने के के लिए राजस्थान के शाही परंपरा को चुना। केटी पेरी और रुसेल बॉंड ने 23 ओक्टूबर 2010 को राजस्थान में शांदार शादी की थी। उनके इस भव्य शादी में तकरीबन 80 महमानों ने शिर्कत की थी। उन्होंने शादी के लिए राजस्थान के का कुरता पैजामा पहना था और कैटी ने लाल रंकी साडी पहनी थी। इनकी शादी के दोरान भारतिय पारंपरी गाने बज़राये थे। रवीना टंदन अनिल थडानी बॉद वर अक्ट्रस रवीना टंदन और अनिल थडानी 22 फरवरी 2004 को शादी के बंधन में बंदे थ मानव गंगवानी ने काफी मेहनत की थी। विक्रम चट्वाल प्रिया सच्टेव विक्रम चट्वाल और प्रिया सच्टेव ने भी अपने जिंदगी के इतने अन्मोल पलों को राजस्थान की वादियों में कैद किया था। इस कपल ने अपनी शादी के सारे फंक्शन अल इनकी शादी में हिलेरी क्विंटन और उनकी बेटी चेलसा शामिल हुई थी। इसके साथ ही इस पार्टी में तकरीबं 400 महमानों ने शिर्कत की थी। अलिजाबेद हरली अरुन नायर बॉलिवुट से हॉलिवुट के सितारों के लिए दाजिस्थान उनका फेवरिट रहा है। उमेद भवन में अलिजाबेद हरली और अरुन नायर ने भी उमेद भवन से ही शादी की थी। यहां आएई लोग कुस दिनों के लिए किसी महाराजा महराणी की life style को महसूस करते हैं, कभी न भूलने वाले से एहसास को महसूस करने का खर्च भी कम नहीं होता, करोडों खर्च करने के बाद लोगों को ये royal का एहसास होता है, 2-3 दिन के शादि के समारों पर कम से कम करोडो का खर्चाता है पांच से पच्चिस करोड का खर्च सामान्य बाना जाता है तो ये थी प्रियंक को निक के अलावा ऐसे के लिंस जिन्होंने राजस्थान में अपनी शादी की थी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजे इस पर कमेंट कीजे और ऐसे ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजे लिरश